दोस्तों, कृषि बाजार भाव यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है, जिसमें रोजाना आपको नीमच मंडी की लाइव आवक व नीमच मंडी के भाव की जानकारी दी जाती है। लगातार आपके द्वारा कहा गया था कि प्याज के ऊपर कुछ रिपोर्ट दीजिए, तो प्याज की कांदे की तेजी मंडी रिपोर्ट जनवरी फरवरी माह के लिए बात करते हैं। साथियों, कृषि बाजार भाव चैनल पर आपका स्वागत है। कांदा प्याज की बात करें तो इस वर्ष बम्पर, इस वर्ष देश के प्रमुख उत्पादक मंडियों में, क्षेत्रों में बम्पर उत्पादन होने से बाजार मंदी में चल रहे हैं। बाजार में तेजी नहीं बन पा रही है, मांग व आपूर्ति दोनों में संतुलन नहीं हो पा रहा है। मांग कम व आपूर्ति अधिक होने से बाजार मंदी में वाला चल रहा है, बाजार में बिल्कुल मंदी वाला चल रहा है। देश के सभी प्रमुख उत्पादक राज्यों की मंडियों में लगातार दिन प्रतिदिन आवकें आ रही है। मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश, कर्नाटक, गुजरात प्रमुख राज्यों में आवकें दिन प्रतिदिन बम्पर आ रही है, जिसका असर बाजार में सुधार बिल्कुल नहीं हो रहा है। प्याज के भाव में प्याज नीचे में आठ आने से सौ रुपये, ऊपर में छः सौ रुपये और कोई कोई लाट आठ सौ रुपये तक बिक रहे हैं और कोई स्पेशल लाट हज़ार रुपये तक बिक रहे हैं। महाराष्ट्र सरकार ने किसानों को हित के देखते हुए दो सौ रुपये प्रति क्विंटल प्रोत्साहन राशि देने की घोषणा की, जिससे किसान भाइयों को कुछ फायदा हो, वो भी बेअसर होता हुआ दिख रहा है, क्योंकि बाजार के भाव बहुत कम चल रहे हैं। तथा केंद्र सरकार ने भी इस दिशा में एक पहल की, जिससे किसान भाइयों को उचित फसल का मूल्य मिले। केंद्र सरकार ने निर्यात प्रोत्साहन राशि पाँच परसेंट बढ़ा दी, जो पहले पाँच थी अब दस परसेंट कर दी। उसका असर भी यह हुआ कि बाजार में पाँच परसेंट की घोषणा हुई तो दो सौ रुपये प्रति क्विंटल बाजार दो चार दिनों में बढ़ गए और तथा पाँच सात दिनों में कुछ ही दिनों में पुनः बाजार मध्य हो गए। जो बाजार बढ़े थे वो पुनः घट चुके हैं। तो पाँच परसेंट एक्स्ट्रा प्रोत्साहन राशि जो केंद्र सरकार ने दी वो भी बेअसर हो गई है। अब क्या होगी बाजार की स्थिति और भविष्य? तो बात करें माह जनवरी व फरवरी तक की, तो कांदे में कोई तेजी के आसार नज़र नहीं आ रहे हैं दूर दूर तक, क्योंकि अभी जलवायु मौसम काफ़ी ठंडा है, जिसके कारण प्याज की घरेलू स्तर पर डिमांड नहीं निकल रही है और घरेलू स्तर पर कोई डिमांड नहीं निकल रही, क्योंकि ठंड में प्याज की दैनिक खपत नहीं के बराबर होती है, नहीं के बराबर, क्योंकि प्याज खाने में ठंडा होता है। अभी देश में पंद्रह फरवरी तक ही ठंड पूरी तरह से समाप्त हो पाएगी, उसके पश्चात ही घरेलू डिमांड आने से बाजार में तेज़ी की संभावना बनेगी। दूसरी बात करें निर्यात की, निर्यात जो बांग्लादेश, श्रीलंका, पाकिस्तान और जो गल्फ कंट्रियों में होता है, वहाँ की जलवायु भारत के समान ही है, जो एशियाई कंट्री में होती है, श्रीलंका और बांग्लादेश, विशेषकर बांग्लादेश में भारत का प्याज जाता है, वहाँ अधिक ठंडक होने से घरेलू डिमांड नहीं बन पा रही, क्योंकि वहाँ की जलवायु भी भारत के अनुकूल है। जो माह में घरेलू स्तर पर पाँच से दस किलो प्याज मामूली बात थी जो लगता था, उसकी मात्रा आधा किलो से एक किलो के बीच रह गई है घरेलू स्तर पर खाने पीने वालों की, जिस वजह से बाजार में ग्राहकी का अभाव है, देश के सभी कोनों में ग्राहकी का अभाव है और मंडियों में आवकों की भरमार लगी है, इस वजह से मंडियों में भाव को सहारा नहीं मिल पा रहा है। बात करें देश के विभिन्न सेंटरों पर प्याज के आ, क्या भाव है, तो दो सौ रुपये से छः सौ रुपये तक प्याज बिक रहा है, कोई अच्छा लाट आठ सौ रुपये और वीआईपी लॉट बारह सौ रुपये तक के। महाराष्ट्र की अहमदनगर, अहमदनगर, लसगांव, मालेगांव, कोल्हापुर, धुलिया, नासिक, नागपुर, मुंबई, पूना सभी जगह यही बाजार हैं। और एमपी के नीमच, मंदसौर, रतलाम, इंदौर, उज्जैन, देवास, छिंदवाड़ा, शाजापुर, भोपाल में भी यही हाल है। भाव दो सौ रुपये से छः सौ रुपये, कोई कोई लाट सात सौ, आठ सौ रुपये और स्पेशल लाट हज़ार रुपये तक के बीच है।
गुजरात और कर्नाटक में भी यही बाज़ार के भाव चल रहे हैं। गुजरात की गोंडल, राजकोट और ये सभी मंडियाँ ऐसे ही चल रही है, बाज़ार निम्न स्तर पर बने हुए हैं। अब क्या होगा बाज़ार का भविष्य? जी, तेज़ी की भविष्य की बात करें तो अब तेज़ी जनवरी व पंद्रह फरवरी तक तो इसमें मुश्किल है, पंद्रह फरवरी तक आना जनवरी माह और पंद्रह फरवरी तक नामुमकिन लग रहा है। तो आप पंद्रह फरवरी तक इंतज़ार करना होगा उस प्याज के उचित मूल्य लेने के लिए। उसके बाद बाज़ार मार्च, अप्रैल, मई में आ, भाव दो से तीन गुना जो अभी बाजार चल रहे हैं उससे दो से तीन गुना भाव मिलने की पूर्ण संभावना बनेगी, क्योंकि जब एक्सपोर्ट भी अधिक होगा, क्योंकि एक्सपोर्ट अधिक होगा और घरेलू स्तर पर गर्मी का मौसम होने से प्याज कांदे की डिमांड घरेलू स्तर पर बहुत तगड़ी रहेगी, जिसका असर बाजार में दिखेगा और बाजार में तेज़ी आएगी। तो ये पंद्रह फरवरी बाद बाजार में तेज़ी आने की संभावना है और छब्बीस जन, पूरा जनवरी महीना तो मध्य में ही रहेगा और फरवरी महीना पंद्रह फरवरी तक भी ऐसा ही रहेगा और पंद्रह फरवरी बाद देश तेज़ी की संभावना लगती है। पुनः आपको देश विदेश की घटना से जो भी तेज़ी का माहौल बनेगा उसकी पूरी जानकारी पंद्रह फरवरी के बाद आपको वीडियो बनाकर दी जाएगी। तो अभी पंद्रह फरवरी तक बात करें तो बाजार सौ रुपये से लेकर छः सौ रुपये तक और बढ़िया एकदम स्पेशल लाट छः सौ से आठ सौ रुपये या नौ सौ रुपये तक और ऊपर में एक हज़ार रुपये, इससे ऊपर प्याज प्याज के बाजार नहीं जाएंगे क्योंकि अभी बम्पर आवके आ रही है, अथा आवके आ रही है देश की सभी मंडियों में। तो प्याज के भाव छः सौ से आठ सौ रुपये हाईएस्ट, ऊपर में कोई लोट एक आध लोट हज़ार रुपये तक बिक जाएगा, इससे मुश्किल दिखता है बाज़ार सौ रुपये से छः सौ रुपये के बीच के ही बाज़ार दिखते हैं। यदि आपको बाज़ार आज के भाव से तिगुने और दुगुने तिगुने भाव चाहिए तो छः सौ के बारह सौ से अट्ठारह सौ, दो हज़ार, पंद्रह सौ से दो हज़ार के बीच के, तो आपको फरवरी बाद प्याज को बेचना पड़ेगा। अभी आपको प्याज का स्टॉक रखना पड़ेगा। फरवरी के बाद मार्च, अप्रैल, मई में आपको पंद्रह बीस रुपये के बाज़ार तो मामूली बात है और शायद हो सका तो तीस रुपये से पैंतीस रुपये तक भी बाज़ार जा सकते हैं। पसंद आए तो लाइक ज़रूर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलना। यदि आप पहली बार आ रहे हैं वीडियो को शेयर ज़रूर करें, लाइक करें, प्रेस घंटी के आइकॉन को दबा कर रखें जिससे हमारा जो भी नया वीडियो है उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। जय हिंद, जय भारत। कृषि बाजार भाव यूट्यूब चैनल जिसमें आपको रोज़ाना नीमच मंडी की भाव की जानकारी दी जाती है। जय हिंद, जय भारत।